ग्राम पुचार चनाव की बाद चित की खुशी में आईचीत पार्टी में शामिल होने गए एक यवक को जान से हाथ धोना पड़ा मृतक दिग्रस तैसिल के रहाटी गाव का निवासी कोनबा लक्षमन हटकर है मृतक की परिजनो द्वारा इस संदर में दिग्रस पुलिस में मावला दज किया है इस घटा को हत्या करार देती वे सभी आरोपियों को कड़ी सजा देने की मांग परिजनो ने की है दिग्रस पुलिस ने इस मामले में एक आरोपी को हिरास्त में लेकर जाज शुरू कर दी है खाने का रुक करते हुए हटकर परिवार को न्याय दिलाने की मांग की है इस दारान में लिजानकारी के अनुसार हटकर परिवार के सदस्ते ने बताया कि ग्राम पंचाइच चुनाव में जीत दर्श करने के बाद नारायन गवहने द्वारा किसी खेट में पार्टी का ना सिर्फ अपमानित किया बलकि ग्राम पंचाइच चुनाव में कोंडबा हटकर के परिवार ने उन्हें वोट नहीं दिया इस बात को दोहराते हुए कोंडबा हटकर को छूरा खोब दिया जिसमें उसकी मौत हो गई इस आशे का रूप हटकर परिवार ने किया है जाल इलक्षें जाले नाराइन गवाने तेनी त्या कुशिये मारा पार्ठी दिली सेता मदे नदी चाठावर आउनला नदी चाठावर आणी माजा भावला तेनी जवना करता पार्ठी बोलो ले नाओ का भावत है कुणडबा जी लक्षेमान हटकर आने तेनी मनले कि वा तेंचा पित्नया ने कि जवाला का आला तुका मद्दान केलने आमाला आसा जवाद अस्ता लगे तुरी तेनी छातित खुप सोली जिवाना मारून टकी पती के साथ हुई इस अचानक वारधात के बाद मुर्तक की पत्नी संगिता का हाल और भी बुरा है क्योंकि इस घटना ने संगिता को विध्वा और साथ और आठ साल के दो बेटे विक्की और राज हटकर को अनाद बना दिया है यही वज़ा है कि संगिता न्याय की गुहार लगा रही है इस संधा में घटना का पता चुल करते ही उपविभा के पुलीस अधिकारी उदैसी है चंदेल और दिग्रस पुलीस ठानेदार सोना जामले निगुरवार को घटनास्तल को फेटी और दिग्रस पुलीस ने छान बीन शुरू करते हुए विश्वास गवाने को फिरासत में लिया है हटकर परिवार ने मांग की है जिसने भी कोनबा को कॉल कर पार्टी में बुलाया था हत्या के बाद दिग्रस के ग्रामिन अस्पताल पहुचाय था उनकी भी सकत तरीके से जाच की जाए और मृतिक के परिजनों को न्याय दिया जाए ऐसी मांग की है देखना होगा कि छान कान की रिपोर्ट